जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? दोस्तों आज हम लोग बात करने वाले हैं राजस्थान स्टेट के एक और छोटे से रेलवे स्टेशन के बारे में जिसका काम काफ़ी ज़्यादा बड़ा है। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि भी आप लोगों ने दोस्तों थंबनेल में देखा कि आज हम लोग बात करने वाले हैं रामगंज मंडी जंक्शन के बारे में। जी हाँ दोस्तों, ये रेलवे स्टेशन काफ़ी ज़्यादा विशेष रेलवे स्टेशन होने वाला है आगे आने वाले समय में। वर्तमान में ये इतना विशेष नहीं है, लेकिन आगे आने वाले समय में काफ़ी ज़्यादा विशेष हो जाएगा। हम बताएंगे आपको कैसे बने रहिए हमारे साथ, वीडियो देखना पूरा एंड तक। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं बिना किसी विलंब के। दोस्तों सबसे पहले आपको ये दिख रहा है, ये रहा रामगंज मंडी रेलवे स्टेशन। ये राजस्थान स्टेट का रेलवे स्टेशन है और इसका स्टेशन कोड है आर एम ए। ये कोटा डिवीज़न के दोस्तों अंडर में आता है, जहां पे वेस्ट सेंट्रल रेलवे इसको हैंडल करता है। अगर हम बात करें लाइंस के ऊपर कि ये कितनी लाइंस पर स्थित है, ये केवल और केवल दो रेलवे लाइनों पर स्थित है। यहाँ पर पहली मुख्य रे-, रेल लाइन है दोस्तों मुंबई दिल्ली मुख्य लाइन। जी हाँ दोस्तों, दिल्ली मुंबई मेन लाइन पे ये रेलवे स्टेशन स्थित है, जहाँ पे ये डबल इलेक्ट्रीफाइड रेलवे लाइन है। और दूसरी रेल लाइन दोस्तों अभी अंडर कंस्ट्रक्शन है, जो कि Ramganj Bhopal new railway line है। दोस्तों बात करते हैं इसके रेल मार्गों के ऊपर कि यहाँ से कहाँ कहाँ के लिए रेल मार्ग आकर के यहाँ पर जुड़े हैं और यहाँ पे क्या सौगात मिलने वाली है इस रेलवे स्टेशन को बहुत ही जल्द। दोस्तों ये जो आपको ऊपर की तरफ ये रेल लाइन अभी दिख रही है, ये डबल इलेक्ट्रीफाइड रेलवे लाइन है, जो कि सीधा जाती है दोस्तों कोटा जंक्शन। मैं आपको ले करके चलता हूँ। ये देखिए दोस्तों, ये रहा कोटा जंक्शन रेलवे स्टेशन। यहाँ से ये रेल लाइन आया हुआ है। ये डबल इलेक्ट्रीफाइड रेलवे लाइन है और ये काफ़ी ज़्यादा विशेष रेल लाइन है। और ये तो हो गई पहले रेल लाइन की बात। अब हम बात करते हैं जो नीचे गया हुआ है। दोस्तों ये जो नीचे गया हुआ है रेल मार्ग, ये रेल मार्ग दोस्तों सीधा जाता है, हम आपको ले करके चलते हैं नागदा जंक्शन। यहाँ से हम रतलाम जंक्शन जा सकते हैं, यानी कि ये दिल्ली मुंबई मेन लाइन पर स्थित है और ये काफ़ी विशेष रेलवे स्टेशन है। अब ये तो हो गई कुल दो रेल लाइनों की बातें, जहां पर मैंने आपको बताया ये रेल लाइन जाती है कोटा से दिल्ली और ये रेलवे लाइन जाती है रतलाम के माध्यम से सीधा मुंबई। अब दोस्तों जो तीसरी रेल लाइन आपको ये दिख रही होगी, जुलमी या झालावाड़ सिटी के रास्ते सीधा जाती है भोपाल, जिसका भी निर्माण कार्य अभी अंडर कंस्ट्रक्शन है। राजस्थान की सीमा में जितना कार्य था उतना कंप्लीट हो गया है। मध्य प्रदेश में इसका काम अंडर कंस्ट्रक्शन है। ब्यावरा राजगढ़ को जोड़ेगी और नरसिंहगढ़ के रास्ते सीधा भोपाल तक जाने वाली है। यानी कि आप लोगों को सबसे सुगम रेल मार्ग पड़ेगा रामगंज, रामगंज मंडी से आप लोग सीधा राजस्थान से भोपाल पहुंच सकते हैं मध्य प्रदेश के राजधानी में। और काफ़ी ज़्यादा छोटा रेलवे रूट होगा दोस्तों ये। वर्तमान के हालात में ये रतलाम होकर के भोपाल जाना पड़ता है, लेकिन ये काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण रेल लाइन होने वाली है आगे वाले समय में। और ये रेलवे स्टेशन और भी बड़ा जंक्शन बन जाएगा, जहां पर ये रेल लाइन अगर बन जाती है एक बार तो काफ़ी ज़्यादा ट्रैफिक जो है कि वो भोपाल ब्यावरा राजगढ़ से सीधा इस रेलवे स्टेशन पर आ जाएगा। दोस्तों आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर से बताना। ये थी तीन रेलवे लाइनों के स्टेटस की जो कि Ramganj Mandi में आकर के मिलती है और ये काफ़ी विशेष रेल लाइन है जो कि इस रेलवे स्टेशन पर बहुत ही ज़्यादा सुविधा प्रदान कर देगी आगे आने वाले समय में। दोस्तों वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर से बताना और अगला रेलवे स्टेशन कौन सा यही बताना। मिलते हैं एक और नई वीडियो में किसी और नई अपडेट के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।